Hello friends, welcome back to my channel. I am Manojkumar और दोस्तों बात करेंगे एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक। जैसा कि लास्ट के सेशन में हमने डेटा डिक्शनरी जिसको मेटा डेटा बोलते हैं उसके बारे में समझा, साथ में हमने ये समझा कि किस तरीके से उसके स्ट्रक्चर को या किस तरीके से उसको यूज़ कर सकते हैं, और पैरेलली करते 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 हमें पता लगा कि यूज़र और स्कीमा के बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो दोस्तों उसी सीरीज में कुछ कुछ चीज़ें और आगे पढ़ते हैं और बढ़ते हैं, थोड़ा सा और चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। ये भी जो टॉपिक आज का पिक किया है इसका रीज़न भी आपको अगले टॉपिक में समझ में आएगा कि अगले वाले टॉपिक को समझने से पहले आपको ये चीज़ें पता होना बहुत ज़रूरी थी। तो दोस्तों आज बात करने हम किस करने वाले हैं किसकी SQL क्या होता है, PLSQL क्या होता है, TSQL क्या होता है, किस तरीके से SQL का और TSQL का सिंटेक्स लिखा जाता है और SQL Plus क्या होता है। इन सारी चीज़ों की बात हम इसी वाले सेशन में आज करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा SQL। SQL की तो भाई पूरी सीरीज तुम्हारे भाई ने बना के रखी हुई, एक बार नहीं दो बार, विद एग्जांपल एक एक सिनेरियो को बहुत लेमैन टर्म में आपके लिए बना के रखा हुआ, तो उसको गो थ्रू कर सकते हैं। बट क्योंकि कई सारी चीज़ों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका इसका बेसिक नॉलेज होना जरूरी है। भाई SQL कुछ नहीं होता है, SQL होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। मतलब कोई भी कंपनी या कोई भी यूजर या कोई भी आदमी जब किसी भी चीज़ को ऑटोमेट करने की कोशिश करता है तो वो आने वाले रॉ डेटा को इंफॉर्मेशन के रूप में डेटाबेस के अंदर सेव करता है और जब रिक्वायरमेंट पड़ती है तो उस डेटा को यूज करके बनाता है वो कुछ रिपोर्ट्स या कुछ डेटा फेच करता है किससे, डेटाबेस से। तो उस डेटा को फेच करने के लिए उस डेटा पर कुछ DML, insert, update, delete, कुछ अपनी कमांड्स चलाने के लिए हम यूज करते हैं दोस्तों किसका, SQL का। डेफिनेशन के बाद बिल्कुल निकल रहे हैं, SQL stands for structure query language, ये आपको बेहतर तरीके से पता है। क्या होता है, स्टेटमेंट लिख के डेटाबेस से डेटा फेच करते हैं और उस पर कुछ एडिशन अपने एक्शंस हम परफॉर्म कर सकते हैं। तो आप जल्दी फास्ट वे में भाई इसकी जो डेफिनेशन है उसको एक बार देखते हैं, गो थ्रू करते हैं क्या कहता है सिस्टम। सिस्टम कहता है मेरे से SQL structure query language is the set of statement, जो कि हमने बोल दिया स्टेटमेंट का सेट होता है, with which all programs and users access data from the database. Simple सी बात, यही बात हमने बोली थी, डेटाबेस से डेटा फेच करने के लिए कुछ एक स्टेटमेंट लिखते हैं और SQL को यूज करते हैं। SQL is used for adding, retrieving और updating data stored in the database. It is used across many different type of databases.
ओरेकल तो यूज करता ही है, लेकिन ओरेकल के अलावा भी कई सारे डेटाबेस में सिंपल SQL लिखी जाती है और उसके थ्रू यही सारे ऑपरेशन दोस्तों परफॉर्म किए जाते हैं। अगली चीज की बात करते हैं। अगली चीज मेरे पास क्या है? अगली चीज है दोस्तों PLSQL। तो PLSQL के बारे में भी आपको बेहतर तरीके से पता है क्या? Procedural, PL stand for the procedural, SQL stand for the structure query language. तो procedural structure query language PLSQL क्या है भाई? सिंपल सी बात है, जो चीजें मैं SQL से नहीं कर पा रहा था उन चीजों को कर पा रहा हूं मैं PLSQL से। मतलब PLSQL हमें एक ऐसा फीचर प्रोवाइड करता है जिससे मैं SQL को एक्सटेंड कर लेता हूं, उसका एक्सटेंशन बोल सकता हूं कि जो मेरा SQL नहीं कर पा रहा था वो सारी चीजें मैंने PLSQL से अचीव कर ली। अब SQL के अंदर क्या नहीं कर सकते? SQL के अंदर हम क्या कर सकते हैं? इंसर्ट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं, इस तरीके मतलब DML, DDL, DCL, इस तरीके की जो मेरी कमांड्स हैं वो मैं अपने SQL पे दोस्तों परफॉर्म कर सकता हूँ। लेकिन PLSQL की जरूरत तब पड़ी जब पता लगा कि मैं लूप नहीं लिख सकता, मैं लूपिंग नहीं कर सकता, किसी चीज को रिपीटेडली मुझे कुछ कराना है मैं नहीं लिख सकता, तो PLSQL को लाया गया और SQL का एक्सटेंशन बोला गया कि भाई SQL जो चीज नहीं कर सकता इसको एक्सटेंड करो और इसके अंदर PLSQL के कुछ फीचर लगाओ। तो हम लूपिंग कर सकते हैं, हम उसमें और क्या कर सकते हैं, फंक्शंस लिख सकते हैं, प्रोसीजर लिख सकते हैं, पैकेज लिख सकते हैं, बहुत सारे लॉजिक्स लिख सकते हैं और इन दोनों को SQL और PLSQL को यूज करके ओरेकल के अंदर हम वो सब कर सकते हैं जो हम सोचते हैं डेली लाइफ में कि क्या ऐसा प्रोसेस कोई डिजाइन हो सकता है। तो PLSQL के लिए मैंने आपके लिए क्या लिखा है, PLSQL is a Oracle's procedural extension to industry standard SQL. PLSQL naturally, efficiently and safely extend SQL for developers and it is used by Oracle. Oracle मेरा PLSQL, sorry, PLSQL मेरा Oracle के अंदर ही यूज होता है। ठीक है, दो चीज पता लग गई, क्या क्या पता लग गया, SQL क्या होता है, PLSQL क्या होता है। अब ये कुछ दिनों पहले मुझे पता लगा एक TSQL भी कोई चीज होती है भाई। अब TSQL सुनने में तो ऐसा लग रहा है कि T जैसा कुछ लग गया है और भाई SQL तो स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज ही है। तो दोस्तों इसको सबसे पहले T, T stands for क्या, ट्रांजैक्ट, ट्रांजैक्ट SQL, मतलब ट्रांजैक्ट स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। क्या मतलब है भाई, सिंपल सा मतलब है, SQL लिखा हो तो SQL का मतलब तो वही है कि डेटाबेस से डेटा लेके आएगा। SQL और TSQL में डिफरेंस क्या है फिर, अगर ये डेटा ला रहा है और ये भी डेटा ला रहा है, इसको SQL बोल रहे हैं, इसको TSQL बोल रहे हैं। तो दोस्तों इसमें मेजर मेजर छोटे छोटे एक दो डिफरेंसेस, जैसे पहले डिफरेंस की अगर मैं बात करूं तो दोनों का नाम का प्रोनाउंसिएशन ही अलग है, वो SQL है, ये TSQL है। T is stand for transact, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है।
दूसरे डिफरेंस की बात करते हैं। दूसरा डिफरेंस ये है, SQL is used by Oracle and TSQL is owned and used by Microsoft. ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट सर्वर होते हैं उन पर डेटाबेस से माइक्रोसॉफ्ट के जो, अ, SQL सर्वर होते हैं वहां से डेटा को, डेटा पर एक्शन परफॉर्म करने के लिए मैं TSQL जैसी क्वेरी का यूज करता हूँ। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट वे में इसका सिंटेक्स देखते हैं कि TSQL और SQL के सिंटेक्स में क्या डिफरेंस है। देखिए SQL का सिंटेक्स सच में बहुत ज़्यादा इजी होता है। अगर मैं सिंपली बोल दूं कि एक यूजर नाम की टेबल है, ये है मेरी यूजर नाम की टेबल। यूजर नाम की टेबल से आपको 10 रिकॉर्ड लेके आने हैं, 10 रिकॉर्ड, तो आप क्या करोगे? SQL से लिखने के तरीके कई सारे हो सकते हैं दोस्तों, डिफरेंट डिफरेंट वेज हो सकते हैं, केवल इस चीज को अचीव करने के लिए कि मेरे को 10 रिकॉर्ड लेके आने। तो यहाँ पे एक बेसिक सा तरीका लिखा हुआ है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम यूजर्स, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ऑर्डर बाय एज और लिमिट बाय 10। ऑर्डर बाय की बात हम अब बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। माइट भी हो सकता है कि यहाँ पर हम एज के हिसाब से ओल्डेस्ट, हमने एज के हिसाब से ऑर्डर बाय कर लिया, तो क्या हो गया कि जो बड़ी एज वाले थे असेंडिंग या डिसेंडिंग में से कोई एक तरीका, मोस्टली असेंडिंग ही सिस्टम फॉलो करता है बाय डिफॉल्ट। SQL असेंडिंग फीचर को ही बाय डिफॉल्ट यूज करता है। तो हम एज के हिसाब से हमने असेंडिंग हमारा डेटा आया और टॉप से 10 रोज हमने निकाल के दे दी, तो उसके लिए कि सिंटेक्स एक क्वेरी है सिंपल सी। अगर इसी फॉर्मेट में TSQL की क्वेरी लिखी जाएगी तो कैसे लिखी जाएगी? देखिए यहाँ पे ऐसा मैक्स टॉप समथिंग कुछ नहीं है, यहाँ पे लिमिट लगाएगी 10 लोगों की और ऑर्डर बाय किया है एज से, लेकिन यहाँ देखोगे क्या है, ऑर्डर बाय एज से किया गया है, सेलेक्ट यूजर से किया गया है, लेकिन यहाँ पर जो लिमिट नीचे लगी हुई थी उस लिमिट की जगह देखिए क्या लिखा गया है, टॉप 10 स्टार। समझे दोस्तों? तो कहीं ना कहीं काम ये बिल्कुल सेम कर रही है जो मेरा SQL कर रही है, बट क्योंकि दोनों अलग-अलग कंपनीज ओन करती हैं, अलग-अलग सर्वर्स पे दोनों चीजें रन होती हैं, तो दोनों के सिंटेक्स में थोड़ा बहुत डिफरेंस है। तो ये छोटे-छोटे डिफरेंस है। तो TSQL पता लग गया। अब कुछ लोगों का मेरे को कमेंट आया, और क्यों मैंने आज का ये टॉपिक केवल इसलिए चूज किया दोस्तों क्योंकि कुछ लोगों का कमेंट आया कि सर हमें SQL प्लस पढ़ाइए, SQL प्लस जो लैंग्वेज है हमें वो पढ़ाइए। अब मैं ही कंफ्यूज हो गया कि SQL प्लस वाली कौन सी लैंग्वेज है यार, SQL प्लस लैंग्वेज तो मैंने ही नहीं करी, मैं लोगों को कैसे पढ़ाऊंगा। फिर मालूम पड़ा कि SQL प्लस की बात कर रहे हैं, मतलब ओरेकल का एक फीचर। चलो थोड़ा सा समझते हैं कि SQL प्लस है क्या, सो दैट आपको क्लैरिटी आएगी कि भाई मैं क्या बताना चाहता हूँ। देखिए SQL, SQL, SQL तो सुनने में बिल्कुल ऐसे ही लगता है कि ये एक लैंग्वेज है, ये भी एक लैंग्वेज है, ये भी एक लैंग्वेज है, तो ये भी कुछ ना कुछ एक लैंग्वेज जैसी होगी। तो जो मेरे भाई लोग बिगनर्स हैं या कहीं पे उनसे कोई इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लिया गया है SQL, SQL सुनते हुए, तो भाई ये कोई लैंग्वेज नहीं है। सबसे पहले तो ये एक टूल है, ये एक यूटिलिटी है, ये एक टूल है। किसका टूल है?
जब हम ओरेकल डेटाबेस को अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करते हैं दोस्तों, ध्यान से समझना, जब ओरेकल डेटाबेस को अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करते हैं तब SQL प्लस जो है मेरे सिस्टम पर उसी के साथ इंस्टॉल होती है। आप उसको बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल करते वक्त वो चेकबॉक्स रहती है, अगर आप उसको चेकबॉक्स से हटा देंगे तो वो इंस्टॉल भले ही ना हो, बट, बट ओरेकल डेटाबेस को इंस्टॉल करते वक्त SQL प्लस आपके सिस्टम पर आपको विजिबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक टूल है। तो टूल भी क्या है और करता क्या है भाई? देखिए, जब मैं अपने ओरेकल डेटाबेस को सिस्टम पर इंस्टॉल कर देता हूँ, ये मेरा लेट से एक सिस्टम है, इसके अंदर मैंने एक ओरेकल डेटाबेस इस तरीके से बना दिया। अब इस ओरेकल डेटाबेस से क्वेरी फेच करने के लिए मल्टीपल वेज हो सकते हैं, जिसमें से एक वेज क्या हो सकता है, SQL प्लस एक वे हो सकता है। एक हो सकता है SQL डेवलपर में एक टूल यूज करूं, अपने डेटाबेस को कनेक्ट करूं और वहां करूं। एक हो सकता है टोड, एक मेरा एक टूल है, उस टोड को मैं अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करूं, डेटाबेस से कनेक्ट करूं। इसके अलावा भी और कोई टूल हो सकता है जो ओरेकल डेटाबेस से मैं कनेक्ट करूं और अपना डेटा निकालूं। तो सेम उसी फॉर्मेट में SQL प्लस भी एक टूल है जो ओरेकल डेटाबेस को इंस्टॉल करते वक्त तभी मेरे सिस्टम पर आ जाता है। मुझे बाहर से कोई SQL डेवलपर या टोड या अदर देन दीज टू मुझे कुछ भी इंस्टॉल करने की सिस्टम पर जरूरत नहीं होती। तो SQL प्लस आता है, कैसा दिखता है और क्या होता है ये जरूर मैं आपको इसी सेशन में दिखा देता हूँ। तो देखिए कैसा दिखता है, उसके लिए सिंपल सर्च में लिखूंगा SQL प्लस, और देखिए दोस्तों उसका जो आइकन होता है कुछ इस तरीके का होता है। अगर आप गौर करोगे ये आइकन होता है SQL प्लस का, ठीक है। SQL प्लस के आइकन को मैं सिंपली यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए किस तरीके से दिखता है, ये दिखता है इस तरीके से। या तो ये बैकग्राउंड में जो दिखा रखा है दोस्तों मैंने, ये ब्लैक आएगा आपका या व्हाइट आएगा, दोनों में से कुछ आएगा। तो कलर पे हमारा फोकस है ही नहीं। सिंपली यूजर नेम, पासवर्ड और होस्ट नेम में डालता हूँ तो मेरे सिस्टम इसको कनेक्ट कर देता है। तो जल्दी से फास्ट में मैं तीनों चीजें यहाँ पे डाल देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर आपके लिए जो मेरा SQL प्लस है उसके अंदर क्रेडेंशियल डाल दिया। अब सिंपली क्लिक करता हूँ ओके पर, और ओके पर करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी बेसिक बेसिक डिटेल आ गई है। अभी कनेक्ट नहीं हुआ है, कनेक्ट होते यहाँ पर SQL प्लस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फाइनली पहली बार मेरा एक बार कनेक्शन नहीं बना, लेकिन फिर मैंने करेक्ट इंफॉर्मेशन, करेक्ट क्रेडेंशियल डाले तो देखिए मेरे यहाँ पर सिस्टम डेटाबेस से कनेक्ट हो गया। और अब SQL के बाद ये ब्रैकेट लगा हुआ है, मतलब अब मैं किसी भी तरीके की कोई भी क्वेरी लिखने के लिए यहाँ पर रेडी हूँ, कोई भी क्वेरी लिख सकता हूँ और अपने सिस्टम पर उसको रन कर सकता हूँ। तो SQL प्लस इस तरीके से दिखता है। इसको क्या बोलते हैं, कमांड लाइन यूटिलिटी बोलते हैं, कमांड लाइन यूटिलिटी।
सो दोस्तों आज के सेशन में केवल इतना ही बता रहा हूँ कि तीनों चीज़ें, कौन-कौन सी चीज़ें जो मैंने आज आपको कराई, क्या-क्या कराई, SQL, PLSQL, TSQL, ये तीनों तो जरूर कहीं ना कहीं यूज आती हैं, बट SQL प्लस मेरा कोई लैंग्वेज नहीं है, ये एक मेरा टूल है जो मेरा मल्टीपल पर्पस के लिए यूज में आता है। तो आगे के सेशन आपको जरूर से देखने हैं जहां पर SQL प्लस की सहायता से हम क्या-क्या चीज़ें अचीव कर सकते हैं, वो मैं आपको आगे करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इसी तरीके से जुड़े रहो अपने भाई के साथ और नई-नई चीज़ें सीखते रहो। देखिए चीज़ें कई बार बिल्कुल छोटी-छोटी हो सकती हैं बट सच में इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। अभी मैं SQL प्लस में आपको कई सारी चीज़ें नई-नई करके दिखाऊंगा जिनसे आपको लगेगा कि यार ये चीज़ें तो मुझे पता ही नहीं है कि मेरे सिस्टम पे कभी हो भी सकती है। तो आगे के सेशंस जरूर देखेगा। सो दोस्तों अगर आपके लिए ये इंफॉर्मेशन काम की रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तभी करें जब आपको सच में मजा आया हो या आपने कुछ लर्न किया हो। मुझे मोटिवेट करने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्त और भाई बंधुओं के साथ इस चीज़ को शेयर करो। साथ में मुझे हिम्मत देने के लिए, मुझे और मोटिवेट करने के लिए अपनी लोकेशन जरूर से जरूर लिखो। आप किस स्टेट से, किस कंट्री से, किस रीजन से, किस ज्योग्राफिकल लोकेशन से आप देख रहे हो, प्लीज़ मुझे जरूर मार्क करो सो दैट मैं इसी तरीके से मोटिवेट होता रहूं, आपके लिए नई नई चीज़ें मैं यहाँ पर शूट करता रहूँ, डिज़ाइन करता रहूँ। तो दोस्तों अगला सेशन आपको जरूर देखना है जहाँ पर SQL प्लस से रिलेटेड मैं आपको कई सारी नई नई चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अभी के लिए tata bye bye, take care and keep watching, keep supporting. Thank you so much.